हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका रेप्लिका World में। आज हम पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ लाइट माइक्रोस्कोपी के बारे में, तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले हम लोग समझ चुके हैं कि लाइट माइक्रोस्कोपी क्या होती है या माइक्रोस्कोपी क्या होती है। अगर आपने वो इंट्रोडक्टरी वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो उसको ज़रूर देखिएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज हम टाइप्स ऑफ लाइट माइक्रोस्कोपी के बारे में बात करेंगे, जिसमें हम सिर्फ तीन पार्ट्स कवर करेंगे। बाकी के जो अगले पार्ट्स हैं लाइट माइक्रोस्कोपी के वो हम सब्सिक्वेंट वीडियोज़ में देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला जो टाइप है लाइट माइक्रोस्कोपी का वो है ब्राइट फील्ड माइक्रोस्कोपी। तो जैसे कि हमें इसके नाम से ही पता चलता है कि यहाँ पे क्या होगा, ब्राइट होगी फील्ड, है ना, जो बैकग्राउंड है वो ब्राइट होगा। तो ये मोस्ट कॉमनली यूज्ड माइक्रोस्कोपी का टाइप है, यानी लाइट माइक्रोस्कोपी का मोस्ट कॉमनली यूज्ड टाइप है ये, जिसमें कि स्पेसिमेन को देखा जाता है, अ, by transmitted light from a condenser lens. जैसे कि हमें पता है कि लाइट माइक्रोस्कोपी का क्या डिज़ाइन होता है कि एक नीचे की तरफ कंडेंसर लेंस होता है जिसके थ्रू हमारी क्या होती है, लाइट सोर्स से लाइट आती है और फिर कंडेंसर लेंस के थ्रू वो सैंपल पे जाती है। फिर सैंपल से जो लाइट ट्रांसमिट होती है या जो कंडेंसर लेंस से जो डायरेक्टली लाइट आ रही होती है, फिर ऑब्जेक्टिव लेंस उसको कैप्चर करता है, फिर वहाँ से क्या होता है आई पीस तक जाती है लाइट। तो इस तरीके से जो है एक इमेज फॉर्म होके आती है। तो यहाँ पे होता क्या है, लाइट जो हमारी ब्राइट फील्ड माइक्रोस्कोपी है इसमें जो लाइट हमारी आती है लाइट सोर्स से वो कंडेंसर के टुवर्ड्स जाती है सबसे पहले, फिर सैंपल पर जाती है। क्या होता है कि लाइट सोर्स से पहले कंडेंसर पे जाएगी लाइट, कंडेंसर उसको फोकस करता है स्पेसिमेन पे, ठीक है, and through the specimen the light transmit and gets collected by objective lens. तो जैसा कि हमने डिस्कस किया कि फिर जो लाइट ट्रांसमिट होती है स्पेसिमेन के थ्रू, फिर वो ऑब्जेक्टिव लेंस उसको कलेक्ट करता है, फिर वो आई पीस तक जाती है और उसके थ्रू, अ, मैग्नीफाई इमेज होके हमारी आई तक पहुँच जाती है। अब जो स्पेसिमेन होता है ब्राइट फील्ड माइक्रोस्कोपी में वो स्टेन्ड भी हो सकता है और उसका नेचुरल पिगमेंटेशन भी हो सकता है, क्योंकि कुछ स्पेसिमेन ऐसे होंगे जिनका अपना नेचुरल कलर, कलर होगा तो उनको स्टेन करने की ज़रूरत नहीं है। तो वैसे जितने भी ज़्यादा, अ, जो भी हमारे ट्रांसपेरेंट, अ, टाइप के स्पेसिमेंस होते हैं हम उनको ब्राइट माइक्रोस्कोपी में स्टेन करके ही देखते हैं, और जिनका नेचुरल पिगमेंटेशन होता है उनको स्टेन करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो ब्राइट फील्ड माइक्रोस्कोपी में क्या होता है, जो हमारा बैकग्राउंड होता है वो हमें ब्राइट दिखाई देता है और जो हमारा स्पेसिमेन होता है वो एक पर्टिकुलर कलर में दिखाई देता है, चाहे वो कलर हमारी स्टेनिंग की वजह से आया हो या फिर उसकी नेचुरल पिगमेंटेशन की वजह से आया हो। तो इसको ब्राइट फील्ड इसलिए बोला जाता है क्योंकि जो इसका बैकग्राउंड है वो ब्राइट होता है और उसके अगेंस्ट जो हमारे ऑब्जेक्ट्स होते हैं या जो स्पेसिमेन है वो हमें डार्क दिखता है, यानी वो किसी कलर में दिखता है, ठीक है। ये वाली बात होती है ब्राइट फील्ड में। नेक्स्ट आता है हमारा dark field microscopy. Dark field microscopy में जो बैकग्राउंड होता है वो डार्क होता है और जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं वो उसके अगेंस्ट लाइट दिखाई देते हैं। तो यहाँ पे उल्टा होता है एक तरीके से ब्राइट फील्ड का, कि यहाँ पे जो बैकग्राउंड है वो डार्क दिखाई देता है, ठीक है।
अब ये क्यों यूज़ किया जाता है? ये इसलिए यूज़ किया जाता है क्योंकि जो अनस्टेन्ड स्पेसिमेंट्स हैं, यानी जिन्होंने जिनको हमने स्टेन नहीं किया है, उनको हम ब्राइट फील्ड में तो नहीं देख सकते क्योंकि बैकग्राउंड भी ब्राइट होगा और वो लाइट कलर के होंगे तो वो हमें दिखेंगे ही नहीं। तो इस चीज़ को देखने के लिए, ऐसे स्पेसिमेंट्स को देखने के लिए जिनको ना तो हमने स्टेन किया है और वो लाइट कलर के हैं, ठीक है, ट्रांसपेरेंट है वो और अनस्टेन्ड है, तो उनको देखने के लिए ताकि बहुत अच्छी तरीके से वो हमें दिख सके, तो इसलिए बैकग्राउंड को डार्क किया जाता है और इसीलिए डार्क फील्ड माइक्रोस्कोपी का यूज़ किया जाता है ताकि जो अनस्टेन्ड ट्रांसपेरेंट स्पेसिमेन है उनको हम अच्छे से देख पाएँ। ठीक है, डार्क फील्ड इल्यूमिनेशन में हम करते क्या हैं, कैसे डार्क फील्ड बनाते हैं उसको, क्या हम लाइट ही नहीं डालेंगे? ऐसा नहीं होता है, लाइट डालते हैं बट जो लाइट सोर्स होते हैं उसको ऐसे एंगल पे लगाया जाता है कि जो जब वो सोर्स पे लाइट आए तो सोर्स से मतलब जो स्पेसिमेन पे लाइट पड़े सोर्स से, तो स्पेसिमेन पे जब वो लाइट पड़े तो जो स्पेसिमेन से ट्रांसमिट हो रही है लाइट सिर्फ वो ही ऑब्जेक्टिव लेंस कलेक्ट करे, बाकी की जो बैकग्राउंड से लाइट आती है वो ऑब्जेक्टिव लेंस कलेक्ट ना करे, है ना। तो यहाँ पे dark field illumination uses a carefully aligned light source to minimize the quantity of directly transmitted light and collecting only the light scattered by the sample. यानी कि जब सोर्स से जो लाइट पड़ती है तो कुछ लाइट ऐसी भी होती है जो डायरेक्टली ऑब्जेक्टिव तक पहुंचती है और कुछ ऐसी होती है जो सैंपल से ट्रांसमिट होकर पहुंचती है। तो डार्क फील्ड में हम लोग सोर्स को इस तरीके से लगाते हैं कि जो लाइट ऑब्जेक्टिव लेंस तक पहुंचती है वो सिर्फ ट्रांसमिटेड लाइट पहुंचे, डायरेक्टली ना पहुंचे। ठीक है, इससे क्या होता है, बैकग्राउंड हमें डार्क दिखाई देता है कंपैरेटिवली और जो स्पेसिमेन होता है उसकी इमेज हमें लाइट दिखाई देती है। ठीक है, अब इसमें इसके लिए हम करते क्या हैं कि अगर हमें इस तरीके का अरेंजमेंट करना है तो उसमें हम करते क्या हैं, एक ओपेक डिस्क लगा देते हैं कंडेंसर लेंस के पास, जिससे कि जो एक्स्ट्रा लाइट होती है वो ऑब्जेक्टिव तक नहीं पहुंच पाती है। ठीक है, सिर्फ वही लाइन लाइट पहुंचेगी जो कि स्पेसिमेन के थ्रू ट्रांसमिट होगी, इसलिए जो बैकग्राउंड होता है वो हमें ब्लैक अपीयर होता है। ठीक है, तो ये बात होती है हमारी डार्क फील्ड की। तो हमने दो चीज़ें समझी, bright field and dark field. जो नॉर्मली हम कंपाउंड माइक्रोस्कोप अपनी लैब में इस्तेमाल करते हैं, बाइनोकुलर या फिर मोनोकुलर, वो कैसा होता है, ब्राइट फील्ड होता है। ठीक है, नेक्स्ट जो है हमारा वो है फेज कॉन्ट्रास्ट माइक्रोस्कोपी। ठीक है, जब लाइट पास होती है किसी भी लिविंग सेल के थ्रू तो वहाँ पे जो लाइट का फेज़ होता है वो चेंज हो जाता है according to the cell's refractive index. देखिए, कोई भी हमारा सेल है, हम एक नॉर्मल एनिमल सेल की अगर बात करें तो उसमें डिफरेंट ऑर्गेनल्स होते हैं या डिफरेंट एरिया होते हैं। एक न्यूक्लियस होता है, एक साइटोप्लाज्म होता है। साइटोप्लाज्म में भी डिफरेंट ऑर्गेनल्स होती हैं। जब लाइट सिर्फ सिंपल साइटोप्लाज्म से पास हो रही है तो उस टाइम साइटोप्लाज्म जो है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अलग है। अगर न्यूक्लियस से पास होती है तो न्यूक्लियस ज़्यादा डेंस होता है तो उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अलग है। तो क्योंकि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में डिफरेंस है, सेम सेल में ही रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में डिफरेंस है अलग अलग जगह पर, तो इस वजह से रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के डिफरेंस की वजह से जो लाइट उससे पास होती है उसके फेज़ में चेंज आ जाता है, कोई इन फेज़ हो जाती है, कोई आउट ऑफ फेज़ हो जाती है, है ना। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होने की वजह से डिफरेंट डिफरेंट ऐसा होता है। तो जब लाइट पास करती है थिक से या डेंस पार्ट से, तो वो रिटार्ड हो जाती है, थोड़ा सा पीछे रह जाती है एज कंपेयर टू उस लाइट से जो कि डायरेक्टली साइटोप्लाज्म से पास हो रही है। हम इसको इस तरीके से समझ सकते हैं जैसे कि हमारा एक सेल है जिसमें कि एक हमारा न्यूक्लियस है और एक नॉर्मल साइटोप्लाज्म है। तो जब यहाँ पे लाइट आ रही है तो एक लाइट तो ऐसी होगी जो कि डायरेक्टली साइटोप्लाज्म से पास हो रही होगी और एक ऐसी होगी जो न्यूक्लियस के थ्रू पास हो रही होगी। तो जो डायरेक्टली साइटोप्लाज्म से पास हो रही है वो जल्दी बाहर निकलेगी एज कंपेयर टू जो न्यूक्लियस से पास होके जा रही है। तो इस वजह से ये जो पीछे वाली, जो न्यूक्लियस वाली लाइट है वो थोड़ा पीछे रह जाएगी इस पहले वाली लाइट से, तो ये डिफरेंस आ जाएगा। इसको हम क्या बोलेंगे, फेज डिफरेंस बोलेंगे, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पे होती है। तो अब इस वजह से क्या होगा, its phase consequently shifted relative to light that has passed when adjacent thinner region of the cytoplasm. जो थिनर रीजन से पास हो रही है वो जल्दी बाहर आ जाएगी, जो डेंसर से पास हो रही है वो जल्दी बाहर नहीं आ पाएगी। इस वजह से एक फेज डिफरेंस आ जाता है और इसी चीज़ का यूज़ किया जाता है for the creation of image यहाँ पे, ठीक है। तो फेज कॉन्ट्रास्ट माइक्रोस्कोपी जो होती है वो इसी फेज डिफरेंस का इस्तेमाल करती है। तो यहाँ पे बेसिकली जो प्रिंसिपल काम करता है वो करता है इंटरफेरेंस का प्रिंसिपल, ठीक है। जो इंटरफेरेंस इफेक्ट होता है उसका यूज़ करके यहाँ पे क्या होता है, एक इमेज बनती है। The specimen appears as different degree of brightness and contrast. ये जो फेज कॉन्ट्रास्ट की इमेज बनती है, मतलब कोई अगर स्पेसिमेन हम फेज कॉन्ट्रास्ट की हेल्प से देखते हैं तो बहुत ही बेहतरीन इमेज बनती है, क्योंकि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की डिफरेंस के कारण, फेज डिफरेंस के कारण क्या होता है, इंटरफेरेंस जो इफेक्ट होता है वो यहाँ पे आ जाता है। इंटरफेरेंस इफेक्ट होने की वजह से यहाँ पे हमें जो सेम स्पेसिमेन है उसके डिफरेंट डिफरेंट एरिया में अलग अलग डिग्री के ब्राइट या डार्क दिखाई देते हैं, जिस वजह से एक बहुत ही अच्छा कॉन्ट्रास्ट क्रिएट हो जाता है यहाँ पे और एक बहुत अच्छी इमेज हमें देखने को मिलती है। ये हम क्यों यूज़ करते हैं फेस कॉन्ट्रास्ट माइक्रोस्कोपी? ये हम इसलिए इस्तेमाल करते हैं ताकि हम लाइव और अनस्टेन्ड सेल को अच्छे कॉन्ट्रास्ट में देख सकें, ठीक है। तो फेस कॉन्ट्रास्ट में हम लोग ये चीज़ समझ गए कि फेस डिफरेंस होता है लाइट में because of the refractive index, index का डिफरेंस, जिस वजह से इंटरफेरेंस इफेक्ट हो जा, हो जाता है और इस वजह से हमें एक अच्छी सी कॉन्ट्रास्ट इमेज देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये हमारी बात हो जाती है फेस कॉन्ट्रास्ट माइक्रोस्कोपी की और इस तरीके से हमने तीन टाइप की लाइट माइक्रोस्कोपी पढ़ ली। बाकी के जो लाइट माइक्रोस्कोपी के टाइप्स हैं वो अगली वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। मैं उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और रेप्लिका World को सब्सक्राइब करें।